Hello friends, आज मैं आपको बताऊंगा sickling test kya hota hai, sickling test कब करवाया जाता है, Sickling test के लक्षण क्या होते हैं, Sickling test kaise hota hai, Sickling test का प्राइस क्या होता है, पूरी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, Sickling test kya hota hai। Sickling test ये एक प्रकार का blood test होता है जिसकी मदद से SCD यानी sickle cell disease या सिकल सेल से जुड़े लक्षणों का पता लगाया जाता है। SCD यानी sickle cell disease red blood cells से जुड़ा एक प्रकार का विकार है जो कि माता-पिता द्वारा बच्चों में आ सकता है। इस बीमारी में व्यक्ति के शरीर में असाधारण तरह का Hemoglobin बनने लगता है जिसे Hemoglobin S कहते हैं। ये उस जीन में mutation होने के कारण विकसित होता है जो Hemoglobin को बनाने की प्रक्रिया से संबंधित होती है। इसके कारण red blood cells की आकृति भी विशेष प्रकार की हो जाती है। ये सख्त और चिपचिपी हो सकती है। ये ब्लड क्लॉट का खतरा बढ़ा सकते हैं और इसके कारण red blood cells की संख्या में कमी आ जाती है। नंबर टू, Sickling test कब करवाया जाता है? Sickling test सामान्य तौर पर नवजात शिशुओं में किया जाता है। ऐसा बच्चों के जन्म के तुरंत बाद SCD के जल्दी परीक्षण के लिए किया जा सकता है। लक्षण: anemia, अत्यधिक थकान, त्वचा पीली पड़ना, आंखों का पीला होना, हाथ और पैरों में सूजन, बार-बार संक्रमण होना, शरीर का विकास धीरा होना, दिखाई देने से संबंधित समस्याएं आदि। Sickling test का उपयोग सिकल सेल संबंधित विशेषताओं का पता लगाने के लिए किया जाता है। Sickling test kaise hota hai? Sickling test के लिए नॉर्मली ब्लड सैंपल की आवश्यकता होती है जो पेशेंट के वेन से लिया जाता है। इस टेस्ट को करवाने के लिए किसी खास प्रिपरेशन की आवश्यकता नहीं होती है। ये टेस्ट आप अपनी सुविधा के अनुसार कभी भी करवा सकते हैं। नंबर फाइव, Sickling test की कीमत क्या होती है? Sickling test की कीमत थ्री हंड्रेड रुपीज़ से फाइव हंड्रेड रुपीज़ के बीच में हो सकती है। सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.